नमस्कार दोस्तों कैसे आप लोग आई होब आप लोग बहुत अच्छे होंगे आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं ITR1 के बारे में ITR1 भारने की आखरीती थी 31 जुलाई 2022 है इससे तो आप आओगा थी होंगे अब ये सवाल आता है कि जो कमचारी जो सेलरीड इंपलाई 31 जुलाई 2022 तक अगर अपना ITR1 फाइल नहीं कर पाते हैं तो क्या हो सकता है क्या वह इसके बाद भी ITR1 फाइल कर सकते हैं और फाइल करने की कौन सी सरते होंगे तो चली हम इस पर बात करते हैं अगर आप इस चैनल पर नहीं है पहली बार आए तो आपसे रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइगन बेटन को प्रेस जरूर कर दीजेगा और साथ में इस वीटो को लाइक भी जरूर कर दीजेगा तो चली शुरू करते हैं दोस्तों ITR1 जो हम समय से पहले फाइल करते हैं तो उसे करते हैं विफर टाइम तो उसमें 1391 के ताथ हम ITR1 फाइल करते हैं फिर इसके बाद जब आपका डिव डेट निकल जाता है जो भी तरह करता है इंकम टेस्ट डिपार्टमेंट जैसे इस बार 31 july 2022 है बहुत बार सवाल आते हैं कि 31 july 2022 इस बार क्यो डेट नहीं बढ़ने की बात हो रही है तो उस पर भी हम लाश्ट में बात करेंगे कि डेट इस बार क्यो नहीं बढ़ रहे हैं तो पहले बात कर लेते हैं कि अगर 31 july 2022 22 बीट गई और आपका ITR 1 फाइल नहीं हो पाया तो ऐसी कंडिशन में आप क्या करेंगे तो आप यहाँ पर बिलेटट ITR 1 फाइल कर सकते हैं बिलेटट उसमें आपके कुछ चार्जेज हो सकते हैं फाइन लगें जैसे जो पूरो में होता रहा है अगर आपकी टेक्सेबल इ इंकम 5 लाग से जादा है तो आप यहाँ फीज देंगे 5000 रुपे टेक्सेबल इंकम और टोटल इंकम में फरक होता है टोटल इंकम में से जब अपनी सेविंग्स घटा लेते हैं एक जमसंस निकाल देते हैं तो जो हमारी इंकम होती वो टेक्सेबल इंकम होती है तो यहाँ पर पांच लाग से उपर और पांच लाग से नीचे यह आप 31 जुलाई से दिसंबर तक अभी जो डेट मुझे पता चल रही है मैं बहुत स्योर नहीं कह सकता क्योंकि इनकी आफिसियल वेबसाइट पर ऐसी कोई जानकारी नहीं दी गई है जो भी आपकी revised ITR या belated ITR फाइल करने की डेट होगी वहां तक आप इसे फाइल कर सकेंगे revise हम कब करते हैं जब हमें लगता है कि कुछ data information हमारी गलत हो गई है कुछ income ऐसी थी जो हमने गलत दिखा दी है कुछ savings तो आप वहां पर revised ITR भी फाइल कर सकते हैं अब related के लिए तो आपको जब तक ITR जिस सर्च के लिए उपलफद होता है तब तक आप related कर सकते हैं और condonation जो होता है वो तो थोड़ा अलग चीज़ हो जाती है तो इस पर बात नहीं करेंगे तो अभी आप ITR 1 फाइल कर सकते हैं इसको लेकर चिंतित मते हाँ थोड़ी आपको fees देनी पड़ सकती है 5000 और 1000 जो conditional है अब यह सवाल आता है कि इस बार 31 जुलाई के बाद date क्यों नहीं बढ़ रही है तो पहले मैंने जो देखा है मैं अपने पांच साल के experience कराण पर बताऊंगा कि ITR 1 जो उपलब्द होता था वो मैई जून ऐसे उपलब्द होता था इस बार ITR 1 भरने के लिए एक अप्रेल को फार्म उपलब्द हो गया था और आपके employer आपके जो भी बित्यों लेखात कारी होते हैं डेडियो होते हैं टीयो होते हैं जहां से आपको फार्म 16 मिलता है उन्हें ये date दी जाती कि 15 जून तक ये आप फार्म 16 अपने इंपलब्द करा दे तो यहां पर कुश्चेजे जब चेंज होती हैं उस तरह से तयारी नहीं हो पाई डिपार्टमेंट की income test डिपार्टमेंट ने तो तयारी कर ले लेकिन आपके डिपार्टमेंट ने मैंने देखा बहुत लोगों को फार्म 16 समय से नहीं मिल पाया उनकी सिकायती फार्म 16 ही नहीं मिल तो हम कैसे फाईल करें तो मैं तो यह भी सला देता हूं कि आप फार्म 16 का वेट मत कीजिए आप अपना रेकनर देखिए आएकर आगण आपने जो फाईल किया था उसको अपने 26 से मैच कर वा लीजिए अगर डाट आपका सेम आ रहा है तो इसका मतलब आपके इंप्लायर ने आपके कोई भी डेडेक्शन जो आपने लगाए थे सारे वहां बैलेट किये हैं और आपके सारी छूट वहां मानी गई है सेम टेक्स अगर आपका दिख रहा है तो आपको फाईल कर लें बिलकुल वेट ना करें और ने था कि इस्थिति में तो आपको फार्म सोला का वेट करना पर सकता है वो इस्थितिक का बाती है जब दोनों चीज़े आपकी मैच नहीं होती है कभी कभी ऐसा था कि कुछ हांकड़े आपके जो आपके इंप्लाइर के तो कहीं थोड़ी गलत हो जाते हैं जैसे सैलेरी का हो गया या टेक्स का पोर्शन हो गया तो वहां पर आप यह ऐसी विसंगति में भी आप अपना आईटिया फार्म नहीं सम्मीट कर पाते हैं तो आ अगर आपकी पांच लाग से नीचे इंकम मारें तो कोई बात नहीं है पांच लाग से उपर है और आपके लिए जरूरी है क्योंकि आपका टेक्स ज्यादा कटा हुआ है आपको रिटन लेना है तो ऐसे इस सित्ति में आप वेट किजिए और पांच हजार पेनाल्टी भरक लगते हैं तो यह कंडिशनल हैं अब इसके लिए 31 जुलाई हो चाहें आपको 31 मैं अगस लग जाए सितंबर लग जाए आपको यह चीज़े करने पड़ेंगे तो फिलाल में तरफ से इतनी इंफॉर्म में दोस्तों यह रहा आइट यार वन को लाज्ट टाइम के बाद कैस से भरा जाएगा उसे संबंदित जनकारी अगर आपके फिर भी कोई सवाल है तो आप कमेंड बॉक्स में जरूर लिखेगा मैं कोसित करूंगा कि जल से जल आपको रिप्लाई कर सकूँ वीडियो को लाइक करने के साथ सार अपने दोस्तों को सेयर जरू कर दीजेगा क्यों मिलती रहे इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन बैटन को प्रस जरू कर दीजेगा चले दोस्तों मिलते हैं नेस वीडियो में ऐसी इंफर्मेसन नावलेज्ट अपडेट के साथ तब तक के लिए नमस्कार